नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Pranjali आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि मदर मेडिसिन ऑफ नेचर किसे कहते हैं? दोस्तों, तुलसी हमारी जो होती है उसे हम मदर मेडिसिन ऑफ नेचर बोलते हैं। क्यों बोलते हैं दोस्तों? क्योंकि इसमें बहुत ही प्रचुर मात्रा में antioxidant, anti microbial, anti inflammatory, anti bacterial तमाम ऐसी गुणवत्ता वाली प्रॉपर्टी पाई जाती है जिसके वजह से इसे क्वीन ऑफ हर्ब्स बोला जाता है। यानी कि जो जड़ी बूटियां होती हैं उनकी रानी होती है ये। इसमें इतनी इम्पॉर्टेंट और बेनिफिशियल क्वालिटी पाई जाती है। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि कितने तरह की तुलसी होती है, उसके क्या-क्या प्रयोग होते हैं, किन-किन एरियाज़ में ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है और अगर आप तुलसी का प्रयोग करना चाहते हैं तो इसको किस तरह से, इसके किस अर्क को और कैसे लेना चाहिए, ये सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी दोस्तों। तो ये वीडियो दोस्तों आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, आप इसको अंत तक ज़रूर देखें और मेरे साथ बने रहें दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, अब आप सभी मेरे साथ मेरी वेबसाइट Dr. Pranjali डॉट कॉम पे जुड़ सकते हैं, जहां आपको मेरे मेडिसिन अपॉइंटमेंट संबंधित सारी इन्फॉर्मेशन मिलेंगी। अगर आप आ, मेरे साथ मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे जुड़ना चाहते हैं तो उन सब के लिंक भी आपको मिलेंगे। और आगे मेरे जितने भी दोस्तों आर्टिकल्स आएंगे, वो हेल्थ हो या होम्योपैथिक रिलेटेड हो, उन सभी की नोटिफिकेशन आपको मिलती जाएगी दोस्तों। तो आप सभी एक बार मेरे साइट को विजिट ज़रूर करें। चलिए अब बात करते हैं दोस्तों तुलसी के बारे में। आखिर तुलसी इतनी इंपॉर्टेंट और इतनी गुणवत्ता वाली क्यों है? दोस्तों, जो तुलसी होती है उसमें एक बहुत सारे एक्टिव कंपोनेंट पाए जाते हैं, लेकिन एक, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट पाया जाता है जिसे यूगेनॉल बोलते हैं दोस्तों। इसी यूगेनॉल के वजह से जो तुलसी है उसमें बहुत ही ज़्यादा अच्छे और इम्पॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं। तो चलिए सबसे पहले हम ये जानते हैं कि क्या-क्या इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़, क्या-क्या बेनिफिट मिलेंगे अगर आप तुलसी का प्रयोग करते हैं तो। तो सबसे इम्पॉर्टेंट जो आज के समय में बहुत ज़्यादा आवश्यक हो गया है, क्योंकि सिचुएशन बहुत ख़राब चल रही है, वो है बेस्ट इम्यूनिटी प्रोवाइड करने का। दोस्तों, अगर आप जो तुलसी है उसका अगर रेगुलर सेवन करते हैं, नियमित रूप से सेवन करते हैं, तो ये आपके शरीर में जो आपके एंटीबॉडीज़ हैं उनके प्रोडक्शन को बढ़ा के रखती है, क्योंकि इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी पाई जाती है जो आपके शरीर के जो फ्री रेडिकल्स होते हैं उनको किल करने में मदद करती है, जिसके फलस्वरूप आपके शरीर में कोई भी बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन होने के चांसेस ना के बराबर हो जाते हैं। तो अगर आप इसका प्रयोग करेंगे तो आपके शरीर में बार-बार इन्फेक्शन होने के चांसेस कम हो जाएंगे दोस्तों। दूसरी जो प्रॉपर्टी है जो भी आजकल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, हमारे लंग्स को इम्प्रूव करके रखना, हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम को अच्छा रखना। दोस्तों, इसके अंदर जो एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी पाई जाती है उसके वजह से आपका जो लंग है, आपके जो फेफड़े हैं वो हेल्दी रहते हैं और आपको बार-बार सर्दी, ज़ुकाम, खांसी, बुखार का होना, फ्लू होना, इन सभी की परेशानियाँ कम हो जाती हैं दोस्तों। थर्ड पॉइंट की हम बात करेंगे दोस्तों डाइजेस्टिव हेल्थ के लिए। दोस्तों इसके अंदर एक एजेंट पाया जाता है जिसे कार्मिनेटिव एजेंट बोलते हैं। इसके वजह से शरीर में अगर आपको बार बार ऐसी समस्या आती है कि आपको भूख नहीं लगती, आपको बहुत एसिड बनता है, आपको बहुत पेट फुला फुला सा लगता है, तो ये कार्मिनेटिव एजेंट इन परेशानियों को ठीक करने में मददगार होता है। साथ ही साथ दोस्तों जो तुलसी है उसमें एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टी पाई जाती है, जिसके फलस्वरूप आपके जो गट है, आपकी जो इंटेस्टाइन है, उसमें जो बैड बैक्टीरियाज हैं, जो बुरे बैक्टीरिया हैं जिससे आपके शरीर में परेशानी बढ़ रही है, वो उनको किल करती है और आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को हेल्दी और अच्छा बनाती है दोस्तों। तो अगर आपको आए दिन ऐसी परेशानी रहती है कि आपका पेट सही नहीं रहता है, तो आप तुलसी का तुलसी का सेवन या tulsi ark का सेवन नियमित रूप से शुरू कर दें, आपको डेफिनेटली बहुत ही ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलेगा। दोस्तों फोर्थ पॉइंट की मैं बात करूंगी जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है डिटॉक्सिफिकेशन एंड प्यूरिफिकेशन। दोस्तों तुलसी से अच्छा नेचुरल डिटॉक्स आपको नहीं मिलेगा। ये हमारे शरीर में मिलने वाले हार्मफुल केमिकल्स, फ्री रेडिकल्स और जितने भी टॉक्सिक चीज़ें हैं उनको हमारे शरीर से बाहर निकालने का काम करता है। तो अगर आपको महसूस हो रहा है कि आपकी बॉडी में टॉक्सिसिटी ज़्यादा फील हो रही है, आपको आए दिन बहुत सारे स्किन इश्यूज़ लग रहे हैं, आपको एक एक कलर आपकी बॉडी का बहुत ज़्यादा डल और डार्क स्किन से महसूस हो रही है, तो आप नियमित रूप से tulsi ark का प्रयोग करें। ये आपके बॉडी को बहुत ही अच्छे से प्यूरिफाई करने में मदद करेगा। फिफ्थ पॉइंट जो दोस्तों है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आजकल इससे बहुत ज़्यादा लोग सफ़र रहते हैं, वो है हमारे शरीर में वाइटैलिटी की कमी। दोस्तों अगर आप बहुत जल्दी जल्दी थकते हैं, आपको बहुत स्ट्रेस रहता है, आप बहुत ज़्यादा जल्दी आपको एंजाइटी हो जाती है, किसी भी काम में आपको मन नहीं लगता है, बहुत ज़्यादा थकान सी महसूस होती है, तो दोस्तों tulsi ark आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, क्योंकि इसके अंदर दोस्तों एंटी स्ट्रेस प्रॉपर्टी पाई जाती है जो आपके शरीर में जो स्ट्रेस लेवल है उसको कम करने में, आपके शरीर के थकान को कम करने में और आपको चुस्त और दुरुस्त बनाने में बहुत ज़्यादा मददगार है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों जिससे हम आए दिन सफ़र रहते हैं और हमें समझ में नहीं आता कि ऐसा क्या करें जिससे हम अपनी इस परेशानी को ठीक कर सकते हैं। तो अब बात कर लेते हैं दोस्तों सबसे इम्पॉर्टेंट कि आखिर आपको कौन सा तुलसी लेना है, कैसे उसके अर्क का प्रयोग करना है। दोस्तों हमारे भारत देश में लगभग पांच तरह की तुलसी पाई जाती है और उसके अगर आप इन पांचों के अर्क को नियमित रूप से प्रयोग करते हैं तो आप समझ लें ऊपर बताई हुई सारी ही परेशानियाँ आपके शरीर से जड़ से ख़त्म हो जाएगी। पांच तुलसी कौन कौन सी होते हैं, चलिए हम ये बात कर लेते हैं दोस्तों। विष्णु तुलसी, श्वेत तुलसी, कपूरा तुलसी, रामा तुलसी और वन तुलसी, ये पांच तुलसियां होती हैं दोस्तों जिसके अगर आप एक्सट्रैक्ट्स निकालकर आप अगर नियमित रूप से प्रयोग करते हैं तो आप हर परेशानी से निरोगी हो सकते हैं। तो लेकिन अब बात उठती है कि आखिर हमें ये पांचों तुलसी के एक्सट्रैक्ट एक साथ कैसे मिलेंगे। इस चीज़ को ध्यान में रख के मैं आज आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ दोस्तों बहुत ही अच्छा Neuherbs का देखें Wild tulsi ड्रॉप है, जिसमें इन पांचों ही तुलसी के 100% एक्सट्रैक्ट पड़े हुए हैं और इसका अगर आप प्रयोग नियमित रूप से करते हैं तो ऊपर बताई हुई सारी ही परेशानियां आपके शरीर से जड़ से समाप्त हो जाएंगी। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दोस्तों इसमें देखिए, यहाँ ये चीज़ें मार्क की हुई हैं। आप देखिए इसमें लिखा है no added sugar and salt, इसमें कुछ भी शुगर और सॉल्ट का नहीं पड़ा हुआ है, कुछ भी प्रिजर्वेटिव यूज़ नहीं है, कोई भी फ्लेवर या कलर प्रयोग नहीं किए गए हैं, लैब से ये पूरी तरह से टेस्टेड हैं और कोई भी हेवी मेटल्स इनमें प्रयोग नहीं किए गए हैं। तो ये बहुत ही सेफ़ है दोस्तों और इसका प्रयोग आपके शरीर को निरोगी रखने में बहुत ही ज़्यादा मददगार है। अब हम बात कर लेते हैं इसका प्रयोग हमें कैसे करना है। तो मैं आपको इसकी पैकेजिंग दिखा देती हूँ। इस तरह के ड्रॉप थर्टी एम एल की पैकेजिंग में ये आता है, इसके ऊपर ये ड्रॉप आता है। आप इसको सिंपल ऐसे खोलें और आप इसकी मात्र और मात्र दो बूंद आपको चाय में, नॉर्मल पानी में, गुनगुने दूध में, सूप में, किसी भी लिक्विड में आप इसकी मात्र दो बूंद दिन में सिर्फ एक बार डालकर पिए, आपको इन तमाम परेशानियों से ये हमेशा के लिए दूर रखेगा दोस्तों। सिर्फ दो ड्रॉप प्रयोग करनी है तो आप पूरे परिवार के साथ अगर इसका प्रयोग कर रहे हैं तो भी ये एक से दो महीने तक दोस्तों आराम से चलेगा, क्योंकि मात्र दो ड्रॉप एक इंसान के लिए आपको दिन में सिर्फ एक बार प्रयोग करनी है। अब इसमें आ, बात कर लेते हैं कि किन किन लोगों को इसको प्रयोग करना है। अगर आपको जो ऊपर बताई गई परेशानियां थी उनमें से है तो आप उनका प्रयोग करें। 18 साल से ऊपर के लोग इसका ही प्रयोग करें, इससे कम उम्र के लोग प्रयोग ना करें, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है तो मैं इसलिए बच्चों के लिए इसको रिकमेंड नहीं करूँगी कि बच्चों को दें। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, इसको आपको कभी भी ज़बान पे नहीं लेना है क्योंकि ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, पूरे 100% एक्सट्रैक्ट के साथ आता है, तो कभी भी आपको इसको डायरेक्टली ज़बान पे नहीं लेना है। और आप हमेशा इसको पानी के साथ, चाय के साथ, इन्हीं किसी लिक्विड के साथ ही लें, डायरेक्टली यूज़ ना करें। साथ ही साथ दोस्तों, अगर आप किसी मेडिकेशन पे हैं, स्पेशली अगर आप डायबिटिक हैं, तो डायबिटीज़ की मेडिसिन अगर आप प्रयोग कर रहे हैं या आप होम्योपैथिक की कोई मेडिसिन यूज़ कर रहे हैं, तो इसको लेने और होम्योपैथिक की दवा या डायबिटीज़ की दवा के बीच में कम से कम चार घंटे का आप अंतर रखें। जैसे आपने दिन की दवा खाई है तो शाम की चाय में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं, तो आपको तीन से चार घंटे का गैप रखना है। साथ ही अगर आप ब्लड थिनर कोई मेडिकेशन पे हैं, कुछ ब्लड थिनर मेडिसिन ले रहे हैं, तो आप इसका प्रयोग ना करें। अब बात कर लेते हैं इसके प्राइस की। प्राइस दोस्तों इसका मात्र एक सौ नब्बे रुपये है, जो कि आराम से पूरी फैमिली के लिए एक से दो महीने के लिए चल जाएगा। तो मुझे लगता है सौ रुपये हार्डली आपको पर मंथ पड़ेंगे और आप अगर सिर्फ सौ रुपये खर्च करके अपने शरीर के और अपने पूरी फैमिली के स्वास्थ्य को ठीक रख सकते हैं तो इससे अच्छी चीज़ आपके लिए और कुछ नहीं हो सकती।
आप इसको इनकी वेबसाइट से भी परचेज़ कर सकते हैं या फिर आप Amazon Flipkart से भी कर सकते हैं। इन सबके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रही हूँ, आप उसको चेक कर लें। अगर आप इसका प्रयोग करना चाहते हैं तो ईजिली आपको वहाँ पे ये अवेलेबल मिल जाएगी। तो दोस्तों आशा करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक ज़रूर करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स, फैमिली मेम्बर्स और रिलेटिव्स के साथ। बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो है और आज की सिचुएशन के लिए तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों। और अगर अभी तक अगर आपने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। मिलती हूँ इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ, तब तक के लिए thank you so much, stay safe and healthy.